हे गाइस, कैसे हैं आप? आई होप कि आप सभी अच्छे होंगे। सो गाइस, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं how to take screenshot in Redmi 13c 5G। So guys, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि रेडमी के इस डिवाइस में आप कैसे ScreenShot ले सकते हैं। सो गाइस, वीडियो को एंड तक देखना, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है और चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना है। So guys, without any waste time let's go start video. तो आज की इस वीडियो में हम आपको चार तरीके बताने वाले हैं ScreenShot लेने के। चार तरीके से आप यहाँ पर अपने डिवाइस में ScreenShot ले पाएंगे। So guys, without any waste time let's go start video. First of all यहाँ पर आपको करना क्या है, वॉल्यूम के down button and power button दोनों को एक साथ से दबाना है और छोड़ देना है। तो volume down button and power button दोनों को मैंने एक साथ से दबाया, सॉरी दोनों को एक साथ से दबाया और छोड़ दिया, तो यहाँ पर ScreenShot आ चुका है। ओके, नेक्स्ट ऊपर से नीचे की ओर थ्री फिंगर को स्वाइप कर देना है, तो यहाँ से आपका ScreenShot आ जाता है। ओके, नेक्स्ट थर्ड टिप्स, यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन बार में जाना है, एक बार और स्वाइप कर देना है, तो यहाँ से आपको मिल जाता है ScreenShot का ऑप्शन, तो यहाँ पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ से भी आपका ScreenShot आ जाता है। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर फोर्थ तरीके के लिए यहाँ पर आपको सेटिंग्स पर जाना होगा, उसके बाद नीचे आना है थोड़ा सा और यहाँ पर एडिशनल सेटिंग्स पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर एक्सेसिबिलिटी मिल जाता है, इस पर क्लिक करना है और यहाँ से एक्सेसिबिलिटी मेनू इसे क्लिक कर देना है और यहाँ से इसे ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद यहाँ से अलाउ कर देंगे और यहाँ पर ये परमिशन अलाउ होने के बाद यहाँ पर ये एक्सेसिबिलिटी आ जाता है। ओके, तो यहाँ से इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ से अगर क्लिक कर देंगे ScreenShot पर तो यहाँ से भी आपका ScreenShot आ जाता है। ओके, तो इस तरीके से यहाँ पर आप अपने डिवाइस में ScreenShot ले पाएंगे चार तरीके से। सो गाइज, आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर से कर देना। तो आज की इस वीडियो में इतना ही है, मिलते हैं एक नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।